जय हिंद everyone, asc centre south two ATC के तरफ से Indian Army ग्रुप सी की जो पर्मानेंट भर्ती निकाली गई है उसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता चल गया होगा, क्योंकि यूट्यूब पर इस भर्ती के बारे में बहुत लोग वीडियो बना चुके हैं। लेकिन ये वीडियो सिर्फ उन साथियों के लिए है जिनको asc centre south 2 ATC के तरफ से ये जो Indian Army की पर्मानेंट भर्ती निकाली गई है इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। मैं आप लोगों को इस वीडियो में इस भर्ती के बारे में सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल आसानी से बता दूंगा। अगर आप लोग ये पूरा वीडियो देखोगे ना तो आप लोगों को इस भर्ती से रिलेटेड दूसरा वीडियो देखने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। और ये ऑनलाइन भर्ती नहीं है, ऑफलाइन भर्ती है। और इसका जो पेपर कराया जाएगा ना वो पेपर भी ऑफलाइन ही कराया जाएगा। इसमें काफ़ी सारे पोस्टों पर भर्ती निकाली गई है। अब वैकेंसी तो ज़्यादा नहीं निकाला गया है और इससे पहले भी ये भर्ती हर साल निकाला जाता है, ठीक है ना। मैं आप लोग को इस भर्ती के बारे में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, क्योंकि मतलब कुछ दोस्त इस भर्ती में पहले भर्ती हो चुके हैं तो उनसे जो जानकारी मिला है वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। और मैं आप लोगों को इस वीडियो में जो कुछ भी बताने वाला हूं ना वो सारी की सारी चीज़ें मैं अपने Teligram Channel में भेज दूंगा। अगर आप अभी तक मेरे Teligram Channel में नहीं जुड़े हो तो पता नहीं किस दुनिया में जी रहे हो यार। मेरा Teligram Channel Nilesh vlog के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और फर्स्ट कमेंट में भी दे दूंगा, तो वहां से जाकर आप लोग मेरे Teligram Channel में जुड़ जाना, क्योंकि आप लोगों को इस भर्ती का पूरा का पूरा नोटिफिकेशन और इस भर्ती का ऑफलाइन फॉर्म मेरे Teligram Channel में ही मिलेगा, ठीक है ना। क्योंकि इसमें ऑनलाइन नहीं कराना है, पहले ऑफलाइन फॉर्म भरना है और जिसमें पहले दौड़ कराया जाएगा, हाइट नापा जाएगा, वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, ठीक है ना। और देखो जितने साथी अभी तक प्ले स्टोर से नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हो तो फटाक से प्ले स्टोर पर जाओ और नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, क्योंकि आने वाले समय में इस तरह से कोई भी भर्ती निकाली जाएगी ना तो उसका पूरा का पूरा फॉर्म आप लोगों को मेरे एप्लीकेशन में ही देखने को मिलेगा। मेरे एप्लीकेशन में एक लेटेस्ट जॉब का सेक्शन दिया गया है, अभी उसमें मतलब किसी भर्ती के बारे में नहीं बताया गया है, लेकिन चार पांच दिन में एप्लीकेशन को अपडेट किया जाएगा। उसके बाद से उसमें उस मतलब कोई भी भर्ती आएगी ना तो उसका पूरा का पूरा जानकारी आप लोगों को मेरे एप्लीकेशन से मिलता रहेगा। बाकी जितने साथी Indian Army का तैयारी कर रहे हैं तो फिर उन लोगों के लिए पूरा का पूरा प्रश्न उसमें डाला जाएगा और कोई भी भर्ती निकाली जाएगी ना तो उसका प्रीवियस ईयर का प्रश्न आप लोगों को मेरे एप्लीकेशन में देखने को मिलेगा। अभी तो उसमें ज़्यादा कुछ नहीं डाला गया है, लेकिन उस पर काम चल रहा है, ठीक है ना। अब ये जो भर्ती निकाली गई है इसको अच्छे से समझ लेते हैं, जान लेते हैं। देखो इसका जो फार्म है ना, ये फार्म सत्ताईस तारीख सतवां महीना सन दो हज़ार चौबीस से भराना चालू होगा और फार्म भराने का लास्ट डेट आपका सोलह तारीख आठवां महीना सन दो हज़ार चौबीस तक रहने वाला है। तो आप लोगों को लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है, लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है, क्योंकि ये ऑफलाइन फार्म है। काफ़ी सारे लोगों का एडमिट कार्ड नहीं आ पाता है, कॉलिंग लेटर नहीं आ पाता है, तो उसके पीछे का रीजन ये रहता है कि वो लोग लास्ट में फार्म भरते हैं। भाई इसमें ऑफलाइन फार्म भरोगे फिर पोस्ट ऑफिस पर जाओगे, स्पीड पोस्ट कराओगे तो मतलब आपका फार्म जहां पर भेजना है वहां पर जाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आप लोगों को शुरुआत में ही इसका ऑफलाइन फार्म भर देना है, ठीक है ना। और इसमें एप्लीकेशन फीस एक भी रुपया नहीं लगेगा, चाहे आप जनरल कैटेगरी से हो, चाहे ओबीसी कैटेगरी से हो, चाहे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो, चाहे एससी एसटी कैटेगरी से हो, आपका कोई भी कैटेगरी है, एक भी रुपया एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और जितने साथी अग्निवीर से ओवर एज हो चुके हो ना, Indian Army के साथ रहकर काम करना चाहते हो, तो फिर आप लोगों के लिए ये भर्ती अच्छा है, क्योंकि इसमें जो आपका उम्र है ना, कम से कम 18 साल उम्र मांगा गया है और अधिक से अधिक आपका उम्र 25 साल मांगा गया है। और आपका जैसे यहाँ पर सीएमटी दिया है, कोई पोस्ट है, कोई मतलब आपका पोस्ट है तो उसमें आपका 27 साल उम्र मांगा गया है, ठीक है ना। बाकी कैटेगरी के हिसाब से एज में छूट भी मिल जाएगा, जैसे ओबीसी वालों को तीन साल का छूट मिलता है, एससी एसटी वालों को पाँच साल का छूट मिलता है, तो उस तरह से उम्र में छूट भी मिल जाएगा। अब आगे यहाँ पर इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है कि इस भर्ती में सबसे पहले क्या होता है, जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, जब आप भर्ती देखने जाओगे ना, तो मतलब काफ़ी सारा पोस्ट है जिसमें आपका पहले स्किल टेस्ट होगा, ठीक है ना, उसके बारे में पूछा जाएगा जिसमें आप फार्म भरे रहोगे। और कुछ ऐसा पोस्ट है जिसमें पहले फिजिकल कराया जाएगा, दौड़ कराया जाएगा। किसमें पहले फिजिकल कराया जाएगा, दौड़ कराया जाएगा, वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दे रहा हूँ, याद रखना। यहाँ पर आपका दिया है ना, जैसे fire engine driver, fireman and leading fireman, ठीक है ना। जैसे ये जो आपका तीनों पोस्ट है, fire engine driver, fireman and leading fireman, तो इसमें आप लोगों का फिजिकल कराया जाएगा और इसमें आपका हाइट भी नापा जाएगा। हाइट आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका जो चेस्ट है ना, नॉर्मल चेस्ट इक्यासी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाकर पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका कम से कम वजन 50 किलो होना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि जो आपका फिजिकल होगा ना, पैंसठ पॉइंट पाँच किलो का वजन लेकर आपको एक सौ तिरासी मीटर जाना है, ठीक है ना। और कितना सेकंड में, 36 सेकंड में। तो देखो पैंसठ पॉइंट साढ़े पैंसठ किलो का वजन लेकर एक सौ तिरासी मीटर आप लोगों को चलना है 36 सेकंड में, याद रखना, ठीक है ना। उसके बाद से फिर आपका यहाँ पर क्लियरिंग दिया है, तो ये सारी चीजें आप लोग आसानी से कर लोगे। लॉन्ग जंप दिया है, तो ये सब तो मतलब उतना हार्ड नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें आपका फिजिकल कराया जाएगा, तीनों के बारे में मैं आप लोगों को बता दिया हूँ, fire engine driver, fireman and leading fireman में। और फायरमैन का जो होता है ना, जैसे ग्रुप सी का भी होता है, तो मतलब फायरमैन वाले में वर्दी वर्दी भी मिलता है, बाकी कोई पोस्ट आता है तो वो सिविलियन कराता है, उसमें वर्दी नहीं मिलता है, ठीक है ना, जो ग्रुप सी वाला भर्ती होता है। और यहाँ पर आपका जब स्किल टेस्ट करा लिया जाएगा, फिजिकल करा लिया जाएगा, उसके बाद से रिटेन टेस्ट होगा, मतलब पेपर कराया जाएगा। और पेपर आपका ऑनलाइन नहीं होगा, ऑफलाइन पेपर होगा। 150 प्रश्न पूछे जाएंगे 150 नंबर के, और पेपर देने का दो घंटे का टाइम मिलेगा। आगे मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं कि किस किस सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाएंगे। जब आपका रिटेन एग्जाम हो जाएगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है ना। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा तो आपका मेडिकल होगा, उसके बाद से फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा।
अब आगे यहाँ पर आप लोग देख लो, फिजिकल के बारे में तो मैं आप लोगों को बता ही दिया हूँ। अब किस किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे पेपर में वो भी आप लोग देख लो। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25 प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे और जनरल अवेयरनेस से 50 प्रश्न 50 नंबर के पूछे जाएंगे। भाई जीके से 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, देख लो। उसके बाद से आपका यहाँ पर जनरल इंग्लिश से 50 प्रश्न 50 नंबर के पूछे जाएंगे। उसके बाद से आपका न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे और टोटल आपका दो घंटे का टाइम मिलेगा, ठीक है ना। तो अब आगे देख लेते हैं, आगे इसका पूरा का पूरा प्रोसेस समझ लेते हैं। इसमें कौन कौन सा पोस्ट निकाला गया है और किसमें कितना वैकेंसी है, किसमें कितना पास मांगा है, ये भी आप लोगों को अच्छे से समझ लेना है। और ये समझने के बाद ही इसमें फार्म भरना है। अगर आप लोग इसको अच्छे से समझोगे नहीं, उसी तरह से फार्म भर दोगे तो भाई फिर आपका उधर से कॉलिंग लेटर नहीं आएगा। जब इसमें आप फार्म भरोगे ना, जिस तरह से आपका ऑनलाइन वाले में एडमिट कार्ड आता है, सेम उसी तरह से ऑफलाइन वाले में मतलब फार्म भर के जहां पर भेजना रहता है वहां पर भेज दोगे तो उधर से आर्मी वाले लोग मतलब कॉलिंग लेटर आपका भेजेंगे और उसी कॉलिंग लेटर में लिखा गया रहेगा कि इतने तारीख को यहाँ पर आप लोगों का फिजिकल कराया जाएगा, दौड़ कराया जाएगा, पेपर कराया जाएगा, ठीक है ना। तो अच्छे से फार्म को भरना है, सारी चीजों को समझ कर। आपका यहाँ पर सिविलियन कैटेगरी इंस्ट्रक्टर जो दिया है तो इसमें आपका ऑल इंडिया के लिए सिर्फ दो वैकेंसी है और इसमें आपका दस पास मांगा है और दस पास के साथ डिप्लोमा का भी सब सर्टिफिकेट मांगा गया है, तो अच्छे से देख लेना। अब आपका यहाँ पर कुक का दे दिया है तो कुक में ऑल इंडिया के लिए सिर्फ एक वैकेंसी है। अब एक वैकेंसी में अब कुछ लोग तो मतलब काफी ज्यादा होपलेस हो जाएंगे कि सिर्फ एक वैकेंसी है तो मैं फार्म भरूं कि नहीं भरूं। अगर आपको कुक के बारे में नॉलेज होगा तो फार्म भरना, अगर नहीं नॉलेज होगा तो फिर आगे आप लोग देख लो कि किसमें फार्म भरोगे तो सही रहेगा। आगे यहाँ पर इसमें दस पास मांगा है और इसमें कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट तो नहीं मांगा है, लेकिन बोला है कि खाना बनाने के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। सर्टिफिकेट नहीं मांगा है लेकिन नॉलेज होना चाहिए, ये बताया गया है, क्योंकि इसमें स्किल टेस्ट होगा, मतलब ट्रेड टेस्ट होगा, कुक के बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर जैसे दिया है एम टी एस चौकीदार है, तो एम टी एस चौकीदार में भी ऑल इंडिया के लिए एक वैकेंसी है, इसमें भी दस पास मांगा है, इसमें सिर्फ दस पास मांगा है, एम टी एस चौकीदार में सिर्फ एक वैकेंसी है, ठीक है ना। अब आगे यहाँ पर देखो, आगे यहाँ सिविलियन मोटर ड्राइवर दिया है, तो सबसे ज्यादा वैकेंसी इसी में है, पच्चीस वैकेंसी है सिविलियन मोटर ड्राइवर में, इसमें दस पास मांगा है, दस पास के साथ साथ ड्राइविंग लाइसेंस भी मांगा है, दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है, ठीक है ना। तो जितना लोगों के पास ड्राइविंग लाइसेंस होगा वो लोग इसमें फार्म भर सकते हैं। बाकी जिन लोगों के पास कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होगा तो उन लोगों के लिए ये भर्ती भी सही है। क्लीनर, क्लीनर में ऑल इंडिया के लिए दो वैकेंसी है, इसमें दस पास मांगा है और बोला है कि इससे रिलेटेड जानकारी होना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद से फायर इंजन ड्राइवर है, जिसमें सबसे पहले दौड़ कराया जाएगा, तो इसमें ऑल इंडिया के लिए एक वैकेंसी है, दस पास मांगा है, ठीक है ना, और तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है, ड्राइविंग लाइसेंस मांगा है, क्योंकि फायर इंजन ड्राइवर का ये भर्ती है, ठीक है ना, तो तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है। अब आगे यहाँ पर बताया जाए कि यहाँ तो ट्रेडमैन मेट दिया है, तो ट्रेडमैन मेट में ऑल इंडिया के लिए आठ वैकेंसी है, और इसी में ज़्यादा वैकेंसी है, ठीक है ना। 10 पास वाले में आप लोग देखे हो किसी में एक वैकेंसी था, किसी में दो वैकेंसी था। तो टोटल मतलब asc centre south 2 ATC की तरफ से ऑल इंडिया के लिए 41 वैकेंसी निकाला गया है। अब किसमें कितना वैकेंसी है ये मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। आपका जो ट्रेडमैन मेट है इसमें ऑल इंडिया के लिए 8 वैकेंसी है और इसमें सिंपल 10 पास मांगा है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। अब इस भर्ती में जाने से पहले 27 तारीख से इसका फार्म भरना चालू होगा। तो ये रहा इसका ऑफलाइन फार्म और ये फार्म 3-4 पेज का है। पूरा का पूरा फार्म मैं अपने Teligram Channel में भेज दूंगा। काफ़ी सारे लोग मैं देखा हूं जो लोग फार्म भेज रहे हैं तो वो लोग अपने यूट्यूब चैनल का वहाँ वाटर मार्क लगा रहे हैं, तो काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत हो रहा है। लेकिन मैं कोई भी फार्म भेजता हूँ तो अपने यूट्यूब चैनल का वाटर मार्क नहीं लगाता हूँ, ठीक है ना। सिंपल पूरा का पूरा आप लोगों को ये पूरा का पूरा फार्म मिल जाएगा और यहाँ पर आप लोग को अपना फोटो चिपका देना है। उसके बाद से किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसको यहाँ पर लिख देना है। पता है क्या करना है, जब आप लोगों को ये पूरा फार्म मिल जाएगा ना तो एक बार यूट्यूब पर सर्च मार लेना कि asc centre south 2 ATC का ऑफलाइन फार्म कैसे भरें, तो वहां से आप लोगों को पता चल जाएगा ऑफलाइन फार्म कैसे भरना है। अगर आप लोगों को कुछ भी नहीं समझ आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना कि नीलेश भाई ऑफलाइन फार्म भरने के लिए एक वीडियो बनाओ, तो मैं उस पर वीडियो बनाने का कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर बोला गया है कि मतलब फार्म जब आप ऑफलाइन फार्म भर दोगे तो उसके साथ भर्ती में मतलब फार्म भर कर और जैसे पोस्ट ऑफिस पर ले जाना रहता है ना, जैसे मान लो एक लिफाफा आपको खरीदना पड़ेगा, ठीक है ना, एक बड़ा लिफाफा और एक छोटा लिफाफा। जब आप पूरा का पूरा ऑफलाइन फार्म भर दोगे ना तो ये ऑफलाइन फार्म बड़े वाले लिफाफे, पहले छोटे वाले लिफाफे के अंदर डालोगे ये ऑफलाइन फार्म, और ऑफलाइन फार्म के साथ साथ इतना डॉक्यूमेंट आप लोगों को छोटे वाले लिफाफा में डालना है, ठीक है ना। जैसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन मतलब 10 का सर्टिफिकेट है, अगर आईटीआई डिप्लोमा एनसीसी जो है तो उसको आप लगा सकते हो। उसके बाद से निवास प्रमाण पत्र, उसके बाद से कास्ट सर्टिफिकेट मतलब जाति प्रमाण पत्र, फिर आधार कार्ड होना चाहिए, फिर दो गो आपको फोटो अपना मतलब इसमें डालना है छोटे वाले लिफाफे में। उसके बाद से पच्चीस रुपये का पोस्टल स्टैंप लगेगा, मतलब पोस्टल स्टैंप जहाँ पोस्ट ऑफिस होता है वहाँ पर मांगोगे तो मिल जाएगा, पच्चीस रुपये का पोस्टल स्टैंप। उसके बाद से एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिसमें मांगा है उसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा देना है। ये पूरा डॉक्यूमेंट मतलब जैसे जीरोक्स करा कर और आप लोगों को अपना ऑफलाइन फार्म भर के और छोटे वाले लिफाफे में डाल देना है, ठीक है ना। फिर ये छोटा वाला लिफाफा आपको बड़े वाले लिफाफे में डाल देना है और ये पूरा फार्म आपको कहाँ पर भर भेजना है वो तो जब आप सर्च मारोगे कि मतलब फार्म को कैसे भरे तो वहीं पर पता चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर भी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ यहीं पर पूरा ऑफलाइन फार्म भेजना है, ठीक है ना। जैसे ये पूरा का पूरा एड्रेस दिया है तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और इसको मैं अपने Teligram Channel में भेजूंगा तो वहां से भी आप लोग देख सकते हो। बाकी यहाँ पर लिखा गया कि register post and speed post only, आपको या तो रजिस्टर पोस्ट करना है, नहीं तो स्पीड पोस्ट करना है, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। ऑफलाइन भर्ती है और ये Indian Army ग्रुप सी की भर्ती है, पर्मानेंट भर्ती है। मतलब जितना भी पोस्ट है सभी पोस्ट में तो वर्दी नहीं मिलेगा, लेकिन जिसमें फिजिकल के लिए बोला गया है ना फायरमैन, फायर इंजन ड्राइवर, तो उसमें वर्दी मिलने का चांस है, ठीक है ना। और इससे पहले जो भर्ती निकाली गई थी तो मतलब जिन लोगों का ज़्यादा परसेंट, जैसे पैंसठ परसेंट था ना, तो उन लोगों का भी एडमिट कार्ड आ गया था। परसेंटेज पर इसका एडमिट कार्ड आता है। लेकिन मैं देखा था कुछ लोग फार्म भरने में मिस्टेक कर दिए थे, कुछ लोग का सत्तर परसेंट था, पचहत्तर परसेंट था, तभी भी उन लोगों का उधर से कॉलिंग लेटर नहीं आ पाया था, ठीक है ना। आप लोग मेरा पूरा बात समझ चुके हो ना। जब इसमें ऑफलाइन फार्म भर दोगे, जहां पर भेजना है यहाँ पर भेज दोगे, तो उधर से एक कॉलिंग लेटर आएगा, तो परसेंटेज के हिसाब से आता है, ठीक है ना। अच्छे से फार्म भरोगे तो आ जाएगा, क्योंकि मैं देखा हूँ साठ परसेंट वालों का भी एडमिट कार्ड आया है। तो चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। ये पूरा फार्म मैं टेलीग्राम में भेज दूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।